हेलो फ्रेंज नमस्कार मैं कुमार महेंद्र आपके अपने आनलाइन प्लेटफार्म टारगेट विद प्येस परिहार पर आप लोगों का स्वागत करता हूं तो हम लोग जो लर्निंग पढ़ रहे हैं तो लर्निंग के स्रीज में हम लोग बहुत सारे सिधांत पढ़ चुके जो आप लोग की एक्जाम में बार-बार क्या किया जाता है पूछा जाता है तो चलिए देर में करते हुए सेशन को क्या करते हैं सुरू करते हैं और आप लोग सेशन को सेयर करना विल्कुल मत भूलिए वीडियो को सेयर कर दिया करें सभी बच्चों को और वीडियो को ला करना शुरू करेंगे तो आप यह इंपोर्टेंट होता है तो अब जीतना ज़्यादा ऑफ करेंगे मोटीवेट करेंगे चैश अलग क्या करेंगे प्रियास करेंगे अब kis Bell के बारे में लोग में Cyberpunk नाम है अधिगम का अधिगम का सोपान अधिगम का सोपान या किसी को देखे अस्ट तो पान या करेंगे इसके बारे में हम लोग क्या करेंगे बात करेंगे का है अधिगम का सोपान या अधिगम का अस्ट सोपान या सोपान की का सिध्धान सिधान का प्रतिपादन कौन किया था इस सिधान के जो प्रतिपादन करता है अर्था इस सिधान को जो दिये थे उनका नाम है अंका नाम क्या है देखे राबर्ट म बिल्स क्रावर्ट मिल्स इस देन राबर्ट मिल्स Qanyaine करें कि यह जो राबर्ट मिल्स गैने महोदे हैं या कहां के रहने वाले तो राबर्ट मिल्स गैने देखें निवासी है गर हम लोग बात करें कि यह निवासी कहां के हैं तो यह निवासी है आपके युएस्ते के अर्था देके यह आपके अमेरिका के निवासी अ मैं अमेरिकन साइको लाजिस्ट अमेरिकन क्या है अमेरिकन साइको लाजिस्ट जब भी पूचा तो इनके बारे में थोड़ा सा और जानने का प्रयास करें तो इनका जन्म आपका ठीक है से में हुआ था इनकी बुख इनकी एक या कैसे बूख है जिसका नाम है बहुत इंपटेन व crease मोगे द तो 65 में अपना सिध्धांत दिया अपना सिध्धांत दिया अधिगम का सोपान या सोपान की का सिध्धां और ने बताया कि जो अधिगम इन्होंने टोटल अधिगम का देखे इन्होंने क्या बताया इन्होंने अधिगम का इन्होंने अधिगम का इन्होंने अधिगम का यह भी पुछा जाता है कि इन्होंने अधिगम का कुल कितना सोपान बताया तो इन्होंने कुल अधिगम का आठ सोपान बताया जो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा क्या है इंपोर्टेंट है बार बार आप लोगों के एक्जाम में यहां से प्रस्न क्या क्या जाएगा कुछा जाएगा तो चलिए समझने का प्रियास करते हैं कि इन्होंने जो अधिगम का 805 बताया था उसको कैसे बताया था और किस तरीगे से बताया था उसको क्या करते हैं समझते हैं और हम लोग देखते हैं अधिगम के जो 805 है उसके Weird तो देखें अगर हम लोग अधिगम के सौपान के बारे में बात करें तो इन्हों ने कुछ इस तरीके से एक डाइग्राम ड्रॉ करके कि अपने सिर्धान का जो आठ सोपान है उसको बताने का क्या किया प्रयास किया और देखें कैसे प्रयास किया वन कि टू कि ट्री ओर फाइव इक्स ते इनकी अधिकम का टोटल क्या हो गया यह आठ सोपान और देखें आठ सोपान को देखने का लोग प्रयास करते हैं कौन कौन है यह देखें फरस्ट second, third, four, five six seven eight इसका अपना क्रम इसका अपना क्या है पूछ nessन आठाल जो पहला है इस पहले की बात करें तो पहला जो है आपका संकेत मिए अधारी ताहिगम मैं जया गात अधित अधिदंग। अधिदभां अधिदंग अर्थात देखे संकेत अधिदंग है अर्थात अगर इसकी250 की बात कर लें हम लोग तो इसको बोलते हैं signal learning क्या बोलेंगे signal learning आप देखें इसके बाद हम लोग इसके दूसरे पर बात करें तो वह देखें है उद्धीपक अनुक्रिया अधिगम अधिगम है अरथा देखे इस्टिमूलस रिस्पॉन्स लर्निंग देखें क्या है इस्टिमूलस रिस्पॉन्स लर्निंग तीसरे की देखिए गार हम बात करें जो हमारा हड़ी न नमबर पर है अगर इसकी बाद करें तो दिए पहला संकेत अधरीत अधिगम धुत अधिंगम है दूसरा तोन इलिह किया क्या है यह अरता देख किर तनियों हो अर्था किया घार आ हो आपका है और गणियम पर दिबात करें तो चौथा आये आपका वर्बल अर्था लिए एक करें साब्दिक है है अर्था डेके और अरफ यह निए समझने का सबी लोग क्छलिए नंबर पर जो है आपका उसकी बात करें तो हिए बहु वीभेधिकराड वहु वीभेधि करड़ अर्था देखेंón Sud को सब्सक्राड अर्था श देख़ेंकर में बात कर लें तो आपका है डिस क्रीमिनेशन डिस्क्रीमिनेशन लर्निंग फिर इसके बाद देखे छठे नमबर के अगर लोग बात करें तो वह आपकी अधिगम कौन है तब इसके बाद जैसे ही बोगव्यदी करण कराएंगे तो इसके बाद संप्रत्य का क्या होगा निर्माण होगा अर्थात संप्रत्य अधिगम इसके बाद हम कौनसेप्ट बनाएंगे संप्रत्य अधिगम की बात करेंगे अर्थात कौनसेप्ट लर्निंग की बात करेंगे फिर इसके बाद देखे और थोड़ा साम लोग बात करें तो जैसे एक कौनसेप्ट का निर्माण हो जाएगा तब उसके बा अधिन6 अर्थाथ इसके बाद जैसे एक होगा कौणसा होगा के कितनी गुर tien श्म्वाध्वाधानил मैं अधिगला के समतहिप अधिगर अर्था बढ़र्ब्लम्स आलमी लर्नीं इसके बाद देख्के जो हमार होगा ब्रोब्लम में तॉलिं में को ऑलमे लर्नेंट अठीक है प्रॉब्लम साल भी लगनी तो देखे इस सिधां की बात करें तो यूपी टेट का चाहे प्राइमरी लेबल हो चाहे यूपी टेट का आपका ठीक है जूनियर लेबल हो चाहे सूपर टेट हो सभी एक्जाम के लिए कमनूप से उपयोगी है सीट में भी यहां से प्रस्ण इन्हों ने क्या बताया अधिगम का आठ सोपान बताया कितना सोपान बताया आठ सोपान पहले सोपान की बात करें तो एक बार आप लोग स्क्रीन सोट ले सकते हैं इसके बाद हम लोग इसके सोपान पर क्या करते हैं चर्चा करते हैं पहला सोपान इन्हों ने बताया पंक और फाला तीन आपका SSC फिर उसके बाद सांप्तिक की बाद करें की बहुतिक विभेदी करन पीकर आघ्या보 की बात कर रहें गुराई हो जाएगा फिर संपत्य संप्त्य अधिकप की बात कर रहे हैं यहां पर आपका सी हो जाएगा पिंडियम अधिगम की बात कर रहे हैं रूल बनाएंगे और उसके बाद संकेत अधारी जो अधिगम है इस अधिगम की बात करें तो इसको लर्बीं का या इनके सोपान का सबसे निमने इसथन बोलते हैं इसको देहिए इनके सोपान का यह बात करें यह पहला नंबर है या क्या है कि सब्सेीन रहे है यह क्याल इस तरह है यह बात करें रहे हैं आदि के निवन से कि उच्चे की और क्या कर रहा है किसके तरफ कर रहा है निम्न से उच्चे के तरफ क्या कर रहा है अर्था देखिए जो यह अधिगम है आपका संकेत अधारित अधिगम है यह पाउलाव के सिधान पर अधारित है तो यह पूछा गया है कि संकेत अधारित अधिगम किसके सिधान परदारित है जो कि सबसे निम्निस्तर का अधिगम है अर्था देखिए जैसे हम लोग रोट पर जाते हैं और रेड लाइट जलती है तो हम लोग तुरंट क्या हो जाते हैं रूप जाते हैं और जैसे एलो लाइट जलती होए तो हम लोग एक्टिव हो जाते हैं और ज होंडाइक के सिधान पर अधारित है उद्धीपक अनुकरिया का इस्ट्यमुलस रिस्पॉंज ठेरी अर्थाच जैसा हमको उद्धीपक दिखता है उसी तरीके से हम क्या करते हैं लर्निंग करते हैं अद्धारित चेन अधारित अधिकम की अगर हम लोग बात करें तो यह दे सब्सक्राइब करते हैं अब जब बहुत सारी चीज़ें क्या करते हैं अब उसका हम लोग बीभेदी करण करते हैं करते हैं उसको अलग-अलग करते हैं और जैसे ही उसको हम लोग अलग-अलग करते हैं तब उसके बाद हम क्या करते हैं एक नियम बनाते हैं क्या बनाते हैं नियम की यह चीजे ऐसे हो रहे हैं यह चीजे ऐसे हो रहे हैं और जैसे ही एक नियम बन जाता है तब उसके बाद ह समस्या कर देते हैं समाधन कर देते हैं तो इसको देखिए बच्चों बोला जाता है समस्या समध्या समध्या समंध्या अधिद्र की क्रम लगाने के लिए पूछा जाता है तो बार बार इस सिध्धान्त को आपके एक्जाम में क्या किया जाता है पूछा जाता है तो आए इसी को हम लोग एक एक चीज को समझने का क्या करते है प्रयास करते है तो देख कुछ और बेसिक सीजिन के सिध्धान्त में समझे देखे जो यह सुरू का तीन है यह जो वाधी मुन बाध्यानिक और यह उपर का पांच यह लेके जो उपर का पांच है इसकी अगर हम बात करें तो इसका जो अधियन करते हैं ऊपर कि जो यह 5 उसको संज्यान करते हैं केवल कौन करता है तो जो संग्यान वादी मनोभई ज्यानिक है जो गेस्टाल्ट वादी मनोभई ज्यानिक है संग्यान वादी मनोभई ज्यानिक है उपर के पांच का क्या करते हैं अध्यान करते हैं अर्था साब्दिक बहुभेदी करद सब परते नियम और संग्या इनके द्위रा सफिंखने के लिए हमको चिंतन करना पड़ता है अपने सूझ का प्रियोंग करना पड़ता है और यहां पर जो नीचे का T Foot है पाला दूसरा तीस्तरा इसको सीखने के लिए हमको बहुभ्या अपने। प्रियो कंश्टन करते हैं आपके के जिससे मैंने बताया कि संग्यानवादी केवल और केवल मानो haga करते हैं लेकिन हम बात करें तो मानो तो सब्सक्राइब करता है जयाती वादि के वह उपरas केवल पाँच का द्याद पर रहेगा लेकिन वैसे सब क्या करेगा अध्यान करेगा इतनी के बाते लयर हो गई चले अव इसके बाद हो गया एयो ही jet आप हम animal स समतने का प्रेयास करते हैं इनके शिद्धांत को इसको दिखर दिखे थोड़ा सा और समझते हैं पहला हम लोग बात किये थे लिखे सब से पहला राधारित जो अधिगम अरथा देखें हम लोग बात करें जो आपका सिगनल लर्निंग है इसकी बात करें तो देखे इसकी अगर हम लोग बात करें इसको जो रावा टेम गयने कहते हैं कि यह सीखने का यह दो क्या है सीखने का सबसे निमने इस तर है कि निमने इस तर है कि पिर देखें कहते हैं कि यह पावलो के सिध्धान पर अधारित है किसके सिध्धान पर यह पावलो के सिध्धान पर क्या है आधारीत है या पाउलो के सिध्धान पर आधारीत है या पाउलो के सिध्धान पर आधारीत है या पाउलो के सिध्धान पर क्या है आधारीत है या पाउलो के सिध्धान पर क्या है आधारीत है या पाउलो के सिध्धान पर क्या है आधारीत है इसमें अगर हम लोग बात करें जिसे गाड़ी का सिगनल देख करके क्या हो जाना रूप जाना रोड पर जाते हैं लाइट लगी होती है अगर एक्टिव हो गया और ग्रीन तो इसके बाद भागना क्या करती है शुरू करती है तो यह इसके अंतर यह सब चीज़ा आती है दूसरे न अनुक्रिया अधिगम जो उद्धीपक अनुक्रिया अधिगम है यह थांडाइक के सिधान पर अधारी ते प्र इसके बाद देखें अगर हम लोग बात करें जो तीसरे नंबर का देखिए जो थार्ड नंबर पर आका है अगर उसकी बात करें त्रिंखला अधिगम की बात करें जो स्रिंखला अधिगम है इसकी अगर हम लोग बात करें तो यह देखें एडवीन रे गुथरी एडवीन norimi गुथरी के सिधान पर अधारीत यह सारी चीजे क्या करते है। सिक्वेंस में इसके बाद जो सबसे अंतीम आब अंतीम की बाद कर लेते हैं डाइरेट यहां से प्रस्म पूचा जाता है उसी की देखे जो आठ नंबर का है आपका आठमें नंबर का है समस्या समाधान समस्या समाधान जो अधिगम है कि यह सबसे अंतीम यह problem solving अने प्रॉबलं होकि तो भी कि लेरुशन है अगर देखरिंग हम लोग प्रॉब्लम सौल वी लरिंग की बात करें वच्चों इसको समझें जर्प इसमें क्या है तो फॉब्लम सौलविंग लर्निग है यह आपका de ast अगेस्टाल्ट वादी विचारधरा प्रणा है विचार धारा पर क्या अदहरीट आअधारी अर्था देखे संग्यान वादी विचार धारा पर अधारीट अर्था देखे यह तूज इस पर तूज या अंतर दृष्टी के सिंधान पर अधारित के सिंधान पर क्या है अधारित अधारित है अर्थात ब्रेक्ति यहां पर सबसे अधिक अपने सबसे अधिक अपने बुद्धी का प्रियोग करता है बुद्धी या संग्यान का क्या करता है अधिगम का उच्छे इस तर या अधिगम का उच्छे इस तर या इस तर से देखिए आपका जो अधिगम का सब्बान का जो सिद्धांत है आपका क्या हो गया कंप्लीट हो गया तो आपके परिच्छा के कमेंट करके बताएंगे ठीक है फिर अगला लेक्चर आपको तुरंट क्या किया जाएगा प्रोवाइट किया जाएगा अधिक साधिक लोगों क्या करिए शेयर करिए चलिए बहुत-बहुत आप लोगों को धन्यवाद